हाय फ्रेंड्स, ये जो आप घर देख रहे हो इसी में आज हम house wiring करेंगे। बाहर से प्लास्टर हो चुका है लेकिन अंदर से कुछ नहीं हुआ है। तो चलिए मैं आपको इसका house wiring करके दिखाऊंगा कैसे प्रॉपर वे में दीवार को काटना है, कहाँ पे जंक्शन बॉक्स लगाना है, कहाँ पे हमें बोर्ड लगाना है, सारा चीज़ मैं आपको बताऊंगा। और यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करते हो तो आप भी अपने घर का house wiring खुद से कर सकते हो और बहुत सारा पैसा बचा सकते हो, क्योंकि जब भी कोई इलेक्ट्रीशियन आपका house wiring करने आता है वो बहुत सारा पैसा डिमांड करता है। तो आप यदि आप इस वीडियो को देख के सीख सकते हो तो सीख के अपने घर के भी house wiring कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ये जो है एक सीढ़ी है जो कि ऊपर की तरफ आ रहा है, ये सेकंड फ्लोर पे, और ये ऊपर जा रहा है छत पे। और यहाँ पे इस साइड में आप देखो एक छोटा सा आपको रूम टाइप का दिख रहा है, लेकिन ये रूम नहीं है, ये लेटरिन बाथरूम अटैच है छोटा सा। इसके जस्ट बगल में ये छोटा सा किचन है और ये पहला रूम है, ये दूसरा रूम है और ये तीसरा रूम है। और इस साइड में ये बालकोनी है। चलिए मैं आपको बालकोनी दिखाता हूँ। और जहाँ पे अभी हम खड़ा हैं वो बरामदा है। तीनों रूम के सामने जो कुछ स्पेस है उसे हम बरामदा कहते हैं। और ये बालकोनी है। बालकोनी के ऊपर में जो ये यहाँ पर लाइट लगाया गया है, टोटल तीन लाइट है। जब छत का कौंसिल पाइप हो रहा था, छत में जब हम कौंसिल पाइप लगा रहे थे तभी हम इसका ये लाइट बॉक्स लगा दिए थे और इसमें इसी में ये लाइट लगेगा। और यदि आपको छत में किस तरीक़ा से कौंसिल पाइप लगाते हैं वो वीडियो आपको देखना है तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। या फिर मेरे चैनल में house wiring का प्ले लिस्ट है, उसमें आपको सारा चीज़ मिल जाएगा। ये जो बरामदा है, बरामदा में टोटल दो लाइट लगा हुआ, सॉरी फैन बॉक्स लगा हुआ है और फैन बॉक्स से ही रूम के अंदर मेन पाइप गया हुआ है। मैं आपको सारा चीज़ प्रॉपर दिखाता हूँ। चलिए यहाँ पे आप देख, देख सकते हो, हम रूम के अंदर तीन तरह तीन साइड से पाइप गिराए हैं। एक पहला इस साइड था, दूसरा साइड यहाँ पे है, ये अभी आपको ठीक से नहीं दिख रहा होगा लाइट के कारण, और तीसरा साइड यहाँ पे है। लेकिन लेकिन इस साइड से हम इस साइड से हम अंदर की तरफ पाइप को नहीं नीचे कर पाए क्योंकि इस साइड में ये छज्जी था। तो वो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीक़ा से वहाँ पे wiring करना है। ये आप देख सकते हो, ये दूसरा रूम है। दूसरा रूम में मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हमें इस साइड में मेन पाइप को गिराना था, लेकिन हम यहाँ पे अंदर से नहीं, बाहर साइड से बाहर साइड से पाइप पाइप को नीचे किया, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये दूसरा साइड है, यहाँ पे हमें सिर्फ एक लाइट लगाना है। और ये तीसरा साइड है, तीसरा साइड में यहाँ पे एक लाइट भी लगाना है और लाइट लगा के नीचे में भी नीचे में भी एक बोर्ड लगाना है। इस तरीक़ा से यहाँ पे नीचे हम पाइप लगाएंगे और यहाँ पे हम दोनों साइड में बोर्ड लगाएंगे, वो मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे मेन बोर्ड रहेगा जिसमें सारा रूम का लाइट रहेगा, फैन का फैन का स्विच रहेगा, सारा चीज़ उसमें रहेगा। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो बीम है, तो बीम में हम छेद करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होगा, तो इसीलिए हम अंदर से पाइप नहीं गिराए हैं, हम बाहर से पाइप पाइप जो है बाहर से गिरा के अंदर करेंगे। चलिए मैं आपको बाहर से बरामदा पर दिखाता हूँ। ये जो दोनों पाइप दिख रहे हो यहाँ पे, ये ये दोनों पाइप अंदर में एक्चुअली में गिरना चाहिए, लेकिन हम इसे हम बाहर ला, ला, ले आके और बाहर से ही हम यहाँ तक पाइप लाएंगे। और दीवार में ये यहाँ पर छेद है, या फिर छेद नहीं होगा तो छेद करके अं-, अंदर की तरफ से हम बोर्ड लगाएंगे। और ये तीसरा रूम है, तीसरा रूम में मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर एक पाइप नीचे आया हुआ है, तो यहाँ से यहाँ से पाइप आएगा नीचे, यहाँ पे एक बोर्ड लगेगा और यहाँ से लगा के बोर्ड लगा के हम दूसरे साइड भी एक बोर्ड लगाएंगे इसी पाइप से।
वो मैं आपको सारा चीज़ जब एक बार लगा दूँगा उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको सारा चीज़ सही से समझ में आ जाएगा किस तरह से ये किया हुआ है। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि कहाँ पे हमें इलेक्ट्रिक बोर्ड लगाना है। तो जहाँ पे आप सोते हो, बेड लगाते हो, उसके दोनों साइड में छोटा छोटा एक बोर्ड होना चाहिए जहाँ के आप चार्जर लगा के अपने जब सोते हो तो वहाँ पे चार्ज लगा के आप मोबाइल को यूज कर सकते हो। या फिर जब आप रूम में इंटर करते हो तो वहाँ पे एक बोर्ड होना चाहिए जिससे सारा फ़ैन लाइट ऑन और ऑफ कर सकते हो और वो आपके बेड के नज़दीक होना चाहिए जो आप बैठे बैठे कर सकते हो। वो सारा चीज़ आप पे डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे बेड लगाओगे, कहाँ पे आप टेबल लगाओगे, या फिर टेबल लगा के पढ़ना चाहते हो, वहाँ पे लैपटॉप चार्ज करना है तो उस हिसाब से दे सकते हो। और मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि जब आप कोना में बोर्ड लगाते हो तो आपको दीवार से कितना डिस्टेंस होना चाहिए, क्या हाइट होना चाहिए, मैं आपको सारा चीज़ आगे बताऊंगा। यहाँ पे कहीं कहीं पे दीवार को काटा गया है लेकिन लेकिन अभी सही से नहीं कटा हुआ है, मैं आपको सारा चीज़ सही से बताऊँगा। ये सारा बोर्ड है, यहाँ पे आप देख सकते हो। आपको ये डिसाइड करना है कि मेरा जो रूम है उसमें कितना स्विच रहेगा, यानी कि कितना फ़ैन है, कितना लाइट है, उस हिसाब से आपको बोर्ड भी डिसाइड करना होगा, बोर्ड का बॉक्स। ये आप सारा चीज़ है। और ये जो आप देख रहे हो ये हेलमेट और ये एंगल ग्राइंडर, ये मेरा हथियार है, यानी कि इससे हम दीवार काटेंगे और हेलमेट पहन के यूज करेंगे, नहीं तो इससे बहुत ज़्यादा धूल उड़ता है, इससे हमारा तबीयत ख़राब हो सकता है। तो सबसे पहले हम रूम का मेन बोर्ड लगाएंगे जिसमें फ़ैन का या फिर जितना भी लाइट है उसका स्विच रहेगा और इसमें दो या एक प्लग लगा सकते हैं। तो हम इस बोर्ड को, ये जो बोर्ड का बॉक्स है, तो इसे हम सबसे पहले दीवार पर रखना है और मार्क कर देना है, किसी पेन या पेंसिल से या फिर किसी चीज़ से आपको मार्क कर देना है। उसके बाद एंगल ग्राइंडर की मदद से आपको इस तरीक़ा से काटना है। तो यहाँ पर जो दीवार आप देख रहे हो सिर्फ पाँच इंची का है, तो आपको यदि आप इस पर ज़्यादा फोर्स करोगे हैमर से तो ये आपका दीवार डैमेज हो सकता है। तो इसीलिए आपको पहले दीवार को काट देना है और दीवार को टुकड़े टुकड़े में काट देना है। आप देख सकते हो हम इसे पहले टुकड़े टुकड़े में काटते हैं। इस टाइप से पहले सबसे पहले मार्क कर देना है और मार्क करने के बाद चारों तरफ से काट देना है और चारों तरफ से काटने के बाद आपको उसे टुकड़े टुकड़े में काट देना है। टुकड़े टुकड़े काट टुकड़े टुकड़े में काटने के बाद आप ड्रिलिंग मशीन से उसे हटा सकते हो, या फिर आपके पास ड्रिलिंग मशीन नहीं है तो छेनी और हथौड़ा की मदद से आपको हटाना है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो पहले इसे हम एक बार कट कर लिए और उसे हम छेनी हथौड़ा की मदद से इसे हम हटाएंगे। आप देख सकते हो ये टुकड़े टुकड़े में अभी ये कट चुका है। तो आप इसे छेनी हथौड़ा से जब आप मारोगे तो एक ही दो बार मारोगे ये आराम से बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। और यदि आप डायरेक्ट छेनी हथौड़ा की मदद से आप दीवार को काटोगे तो आपका दीवार डैमेज हो जाएगा और पाँच इंच का दीवार रहेगा तो मैक्सिमम चांस है कि आपका दीवार डैमेज ही होगा। इसलिए आपको पहले एंगल ग्राइंडर की मदद से उसे कट कर लेना है अच्छे से और टुकड़े टुकड़े में कट कर लेना है। जब मैं इसे कट किया उसके बाद भी ये इस पर जब हम छेनी छेनी हथौड़ा मारते हैं ये दीवार मेरा हिलता है, तो इसीलिए आपको पहले अच्छे से कट कर लेना है। और कट करने के बाद छेनी हथौड़ा से इस तरीक़ा से आपको मारना है और सारे टुकड़ों को हटा देना है। फिर आपको बोर्ड लगा के देखना है तो आपका बोर्ड एक बार में नहीं लगेगा, क्योंकि बोर्ड का जो हाइट है ज़्यादा रहता है, तो आपको फिर से दोबारा से एंगल ग्राइंडर से काटना होगा और दोबारा से छेनी हथौड़ा से उसे कट करके हटाना होगा। और ये जो बोर्ड है, कोई भी आप बोर्ड लगाते हो तो जो फ्लोर जो है आपका नीचे का जो फ्लोर है उससे आप फोर पॉइंट फाइव फीट, चार फीट पाँच इंची के आसपास नॉर्मली होना चाहिए। और आप अपने घर में जो सदस्य है उसका हाइट देख के भी डिसाइड कर सकते हो। तो नॉर्मली जो है चार फीट पाँच इंच के आसपास आप बोर्ड लगा सकते हो। नीचे के नीचे से आपको मेजर कर लेना है और तब भी आपको वहाँ पे लगाना है। और फिर आप जो छोटा बॉक्स लगाते हो जहाँ पे आपको मतलब कि बेड के आसपास या फिर टेबल के आसपास, तो वो, वो तो आपको डिसाइड करना है कि आपका मेरा जो टेबल है वो कितने हाइट पर रहेगा, तो उस साइड से उस हिसाब से आपको वहाँ पर उतने हाइट पे आपको बोर्ड लगाना है। और जब भी आप कोने में बोर्ड लगाते हो, जहाँ आप, आप टेबल, टेबल रखना चाहते हो या फिर कहीं पर ए, किसी कोना में बोर्ड लगाना चाहते हो, तो आपको कोन, कोने से आपको लगभग दो फीट या डेढ़ फीट हटा के ही आपको, मतलब कि दो दीवार है, दो दीवार है मतलब कि जहाँ पे आपका रूम का वो कोना है, एक दीवार है दूसरा दीवार है, और उस, उस, उस कोने में आपको कहीं पे बोर्ड लगाना है किसी भी दीवार में, तो आपको उस कोने से दो फीट कम से कम डेढ़ फीट तो आपको डिस्टेंस होना ही चाहिए। क्योंकि कभी-कभी आप भविष्य में आप वहाँ पे आप कुछ अलमीरा रखना चाहते हो, गोदरेज गोदरेज रखना चाहते हो, तो या, यदि आप वहाँ पे रखोगे भविष्य में तो आपका बोर्ड झप जाएगा। इसीलिए आप उस कोना से लगभग डेढ़ फीट, कम से कम डेढ़ फीट तो होना चाहिए, और दो फीट है तब तो और ही अच्छा है। उस हिसाब से आपको कोने में बोर्ड लगाना है। ऐसा नहीं कि आप बोर्ड को एकदम कोने में लगा दिया और बाद में कुछ ऐसा काम हुआ वहाँ पे आपको अलमीरा रखना है या फिर गोदरेज रखना है या फिर कोई भी सामान रखना है, आपका बोर्ड जो है वो अंदर ही झप गया है। अब वहाँ पे आपको फिर अलमीरा रखने में भी प्रॉब्लम होगा और आप उस बोर्ड को यूज भी नहीं कर पाओगे। इसीलिए ये सब सोच के ही आपको house wiring करना है। आपने देखा इसमें एक बार मैंने इसे कट कर लिया, फिर दोबारा से हम एंगल ग्राइंडर की मदद से हम इसे कट कर रहे हैं, क्योंकि एक बार में वो जो बोर्ड, बोर्ड का जो बॉक्स है वो एक बार में इसके अंदर फिट नहीं होगा। दोबारा से इसे हम कट करना है और फिर से छेनी हथौड़ा की मदद से उसे तोड़ के हटाना है। और यहाँ पे जो आप बोर्ड लग, बोर्ड का जो बॉक्स लगा रहे हो और ये जो दीवार है, दीवार का लेवल से बोर्ड का, बोर्ड के, बोर्ड के बॉक्स का जो लेवल है वो सिर्फ आधा इंच का गैप होना चाहिए। मतलब कि इस दीवार से आधा इंची बाहर वो बोर्ड निकला हुआ आना होना चाहिए, क्योंकि जब आप प्लास्टर करोगे, प्लास्टर करवाओगे तो आधा इंच लगभग प्लास्टर होता है, तो आप आधा इंच के आसपास बोर्ड को बाहर छोड़ के उसके बाद उस बॉक्स को लगाना, सॉरी बोर्ड के बॉक्स को आधा इंच बाहर, दीवार के आधा इंच बाहर लगा के फिक्स करना है। तो जब वो प्लास्टर करेगा तो आपका बोर्ड जो है वो आपकी दीवार के लेवल में आ जाएगा, तब आप, तब वो दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसी हिसाब से आपको बोर्ड को लगाना है कहीं पे आप बोर्ड लगाते हो तो। और जहाँ पे आप बल्ब लगाते हो, बल्ब का जो जंक्शन बॉक्स होता है वहाँ पे आप थोड़ा अंदर भी रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाहर, बाहर तो नहीं होना चाहिए। यदि अंदर भी थोड़ा ज़्यादा हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर जो एक कवर लगता है उसके ऊपर होल्डर लगता है तो वो आपका मेकअप हो जाएगा, उससे कोई प्रॉब्लम है। लेकिन, लेकिन ये जो बोर्ड जहाँ पे भी लगाते हो आप, दीवार से आधा इंच बाहर होना चाहिए बोर्ड।
और वो जो प्लास्टर करता है वो खुद ब खुद मतलब कि आप उसे थोड़ा सा ज़्यादा दीवार को थोड़ा सा ज़्यादा काट के छोड़ दो, वो बोर्ड को इस तरीक़ा से फिक्स कर देगा और ख़ुद ही वो इसमें टाइट करके आराम से प्लास्टर कर देगा। तो आप जो जब इस दीवार को काटते हो थोड़ा ज़्यादा ही काटना, मतलब कि जब ये बॉक्स इस लाइट सॉरी इस बोर्ड के बॉक्स के हिसाब से जब आप काटते हो तो थोड़ा सा ज़्यादा सा काटना, तब वो आराम से जो भी प्लास्टर करना है तो आराम से बोर्ड लगा के आराम से वो प्लास्टर कर सकता है। इस दीवार का जो कटिंग है वो लगभग पूरा हो चुका है। अब मैं आपको इस बॉक्स को यहाँ पर लगा के दिखाता हूँ। ये जो बॉक्स है इसके अंदर आराम से फिट हो जाना चाहिए, इस टाइप से हमको कट करना है। हम इसे थोड़ा थोड़ा अभी हमें कट करना है ताकि वो अच्छे से फिक्स हो जाए यहाँ पे। और यहाँ पे आपको एक बात का ज़रूर ध्यान देना है, इसमें धूल तो उड़ता है जिससे आपका तबीयत ख़राब हो सकता है, तो हेलमेट पहन लो, आप मास्क लगा सकते हो, चश्मा पहन सकते हो और अच्छे से आपको पूरा मुंह ढक लेना है। और एक बात का और ध्यान रखना है, जब ये एंगल ग्राइंडर का यूज करते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से यूज करना है। एंगल ग्राइंडर को बहुत ही अच्छे से बहुत ही टाइट से पकड़ लेना है, क्योंकि एंगल ग्राइंडर जब बैक मारता है तो उससे आपको बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। और एंगल ग्राइंडर जब भी आप यूज करो तो उसका गार्ड ज़रूर लगाओ, क्योंकि यदि ब्लेड उसका टूटता है तो यदि टूट के आपके मुँह पर लगेगा या फिर कहीं पर लगेगा, यदि आप हेलमेट पहने हुए भी उसके बाद भी आपका शीशा तोड़ के मुँह पर लग सकता है। इसलिए यदि ये गार्ड लगा रहेगा तो आपका आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वो हमेशा आपको प्रोटेक्ट करते रहेगा। ये बोर्ड का जो बॉक्स है वो यहाँ पे फिक्स हो चुका है दीवार में। चलिए मैं आपको pipe cut करके दिखाता हूँ कि दीवार में हमें pipe के लिए कैसे कट करते हैं दीवार को। तो यहाँ पे जो है छत से pipe आया हुआ है, छत से pipe आएगा नीचे और यहाँ पे एक जंक्शन बॉक्स लगेगा और जंक्शन बॉक्स से चारों तरफ pipe जाएगा। सबसे पहले ऊपर से आएगा और यहाँ पे तीन तरफ pipe जाएगा। तो जंक्शन बॉक्स के लिए वहाँ पे नोट कर लेंगे कहाँ पे हमें कट करना है, इस प्रकार से हम कट करेंगे।
बोर्ड लगाएंगे या फिर जंक्शन बॉक्स लगाएंगे। यहाँ पे हम जंक्शन बॉक्स लगा रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा सा pipe के लिए पहले से ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ है, लेकिन पहले यहाँ पे हम जंक्शन बॉक्स लगाएंगे। तो जहाँ पे भी आपको जंक्शन बॉक्स लगाना है या फिर बल्ब लगाना है या फिर बोर्ड लगाना है, वहाँ पर माप लेना है। पहले बोर्ड रख के वहाँ पर मेजर कर लेना है कि कितना दूर हमें काटना है और उसे हमें एंगल ग्राइंडर से इस तरीक़ा से कट कर लेना है और कट करने के बाद उसे हमें हटाना है। यहाँ पर हम एक बल्ब लगाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो बल्ब लगाएंगे तो इसे हमें इस तरीक़ा से कट कर लेना है और कैसे हम pipe लगाएंगे उसे भी हमें कट करना है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। और जब एंगल ग्राइंडर से आप काटते हो दीवार को तो बहुत ही ज़्यादा धूल उड़ता है, एक्सेस धूल उड़ता है। तो आपको सावधानी से यहाँ से दीवार को काटना होगा और आपको कोई कपड़ा से आपको मुंह ढकना होगा, आँख में चश्मा पहन लेना होगा और पूरे मुंह को फेस को अच्छे से ढक लेना होगा, नहीं तो इससे बहुत ही ज़्यादा धूल उड़ता है, आपका तबीयत ख़राब हो सकता है। और सबसे अच्छा ये होगा कि आप हेलमेट पहन सकते हो। हेलमेट पहन लोगे तो आपको आपका पूरा ढक जाएगा, सिर आँख वाँख सब कुछ ढक जाएगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो अब यहाँ पे हम एंगल ग्राइंडर की मदद से इसे हम काट लिए हैं। अब हम ड्रिलिंग मशीन से हम इसे हटाते हैं, जो कटा हुआ है उसे हम हटाते हैं। ड्रिलिंग मशीन हैमर मोड पे ड्रिलिंग मशीन को डाल देंगे, जिससे ये झेरी काटते हैं। काटने के बाद जो हटाते हैं, इसे जो काटते हैं उसे बोल, बोला जाता है झेरी काटना। मतलब pipe लगाने, pipe लगाते हैं जहाँ पर इसे काट के हटाते हैं, इसे बोला जाता है कि झेरी को काट के हटाना है।
और इसे हम ड्रिलिंग मशीन से इसे हटाते हैं, या फिर आप छेनी हथौड़ा से भी हटा सकते हो यदि आपके पास ड्रिलिंग मशीन नहीं है तो। और ये ड्रिलिंग मशीन से बहुत ही आसानी से हट जाता है। अब देख यहाँ पे लगाते हैं जंक्शन बॉक्स, यहाँ पे अभी नहीं लग रहा है, फिर से इसे हम हटाएंगे, थोड़ा सा और काट के हटाएंगे, फिर से लगा के देखेंगे। अभी भी ये यहाँ पे नहीं बैठ रहा है, तो हम एंगल ग्राइंडर की मदद से थोड़ा सा और काटेंगे और इसे हम अच्छे से लगा देंगे। यहाँ पे जो हम जंक्शन बॉक्स या फिर कोई भी बॉक्स लगाते हैं तो पूरा दीवार के अंदर पूरा का पूरा चले जाना चाहिए, सिर्फ आधा इंच बाहर निकलना चाहिए। क्या कि जब प्लास्टर होगा तो आधा इंच प्लास्टर होता है तो वो उसके पूरे बराबर में आ जाए, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ आधा इंच ये बराबर होना चाहिए। दीवार से थोड़ा आधा इंच बाहर की तरफ ये बोर्ड होना चाहिए या फिर कोई भी बॉक्स होना चाहिए। उसके बाद वो जो प्लास्टर करेगा तो बहुत ही अच्छा अच्छे से प्लास्टर करेगा और आपका बोर्ड जो है पूरे दीवार के बराबर में रहेगा, पैरेलल में, तो आपका जो दीवार है वो दिखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। और एक बात का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, जब ड्रिलिंग मशीन चलाते हो तो आपको उतना प्रॉब्लम नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप एंगल ग्राइंडर चलाते हो तो ये बैक मारता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा फोर्स आता है बैक की तरफ कभी-कभी, और ये फोर्स मारता है बैक की तरफ। इसीलिए जब भी आप एंगल ग्राइंडर चलाते हो तो दोनों हाथ से बहुत ही अच्छे से आपको एंगल ग्राइंडर को पकड़ना है, नहीं तो यदि जब ये मेनली जब आप दीवार काटते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा फोर्स से बैक मारता है, और यदि आपका हाथ से छूट गया या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो ये बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। इसीलिए जब भी आप एंगल ग्राइंडर चलाओ तो आपको ध्यान से चलाना है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे हम दो पाइप काट के ऊपर में लगा दिए, क्योंकि ऊपर का छत से हम दो पाइप आया हुआ है, और यहाँ पे एक पाइप को पाइप को इस तरीका से लगा के हम यहाँ पे एक बल्ब लगाएंगे। और ये जो है जंक्शन बॉक्स है, इस जंक्शन बॉक्स से एक पाइप नीचे जाएगा और एक पाइप इस साइड भी जाएगा। एक, एक पाइप लगा के ये बल्ब ऊपर की तरफ चला गया और एक पाइप नीचे जाएगा और एक, एक, एक पाइप इस तरफ जाएगा, वो वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और ये पाइप लगाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिप भी लगाना है ताकि ये जो पाइप है ये अच्छे से फंस जाए। ये आपको मार्केट में मिलेगा। तो यहाँ पे अभी थोड़ा सा जगह नहीं है तो उसे हम थोड़ा सा काट के हटा देंगे और इसे हमें लगाना है। जब इसे आप लगा देते हो तो ये पाइप अच्छे से फंस जाता है, तो जब भी कोई प्लास्टर करने यहाँ पे आता है तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। नहीं तो यदि आप इसे नहीं लगाते हो और जब कोई प्लास्टर करने आ गया तो ये यदि इसमें थोड़ा सा लग गया तो ये पाइप कभी कभी बाहर आ जाता है, तो फिर उसको प्रॉब्लम होता है प्लास्टर करने में। जब आप इसे लगा दोगे तो ये पाइप कभी बाहर नहीं आएगा और ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा यहाँ पे। अभी आप पूरा वीडियो देख के समझ सकते हो कि किस तरीका से आप अपने घर को house wiring करेंगे और, और इस तरीका से आप आसानी से अपने घर का house wiring कर सकते हो और अपने घर का पैसा बचा सकते हो, क्योंकि कोई भी जब house wiring करने आता है तो वो बहुत ही पैसा डिमांड करता है। तो इसीलिए आप इस वीडियो को देख के आप बड़े आसानी से आप अपने घर का house wiring कर सकते हो। सबसे आप पहले आपको ये डिसाइड करना है कि कहाँ पे आपको जंक्शन बॉक्स लगाना है, कहाँ पे बोर्ड लगाना है। यहाँ पे भी हम देखो यहाँ पे काट लिए हैं और इस साइड भी पाइप लगा दिए हैं और यहाँ पे हम इस तरीका से पाइप लगाएंगे। तो ये जो बोर्ड है वो रूम के अंदर की तरफ है। ये बोर्ड रूम के अंदर की तरफ है और अंदर हमें पाइप डालना था, तो वो पहले पहले हमें बोर्ड का बोर्ड का बोर्ड के जगह काट लेना था, उसके बाद हमको पाइप लगाना था। लेकिन हम पहले ही आधा दूर काट चुके थे, इसीलिए ये पाइप टेढ़ा हो गया। यहाँ पे इस यहाँ पे इस साइड पूरा वायर house wiring हो चुका है और यहाँ पे हमें अंदर पाइप लाना है, इसीलिए ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया। और हम बाहर से पाइप इसलिए इसमें लाए क्योंकि यहाँ पे बीम है, तो बीम को हम छेद नहीं कर सकते, इसलिए हम बाहर से पाइप लाए हैं। जैसा कि आप देख सकते हो इसमें पूरा कनेक्शन हो चुका है। ऊपर से जो दो पाइप आया है छत से, वो एक इनकमिंग है, एक आउटगोइंग है। और यहाँ पे जंक्शन बॉक्स है, जंक्शन बॉक्स एक नी, नीचे की तरफ गया रूम के अंदर मेन बोर्ड में, और यहाँ से एक राइट के साइड राइट के साइड जो गया है वो एक बल्ब है, और लेफ्ट साइड से आया है एक पाइप। यहाँ पे इसका सारा कनेक्शन किया गया है। इस तरीके से आप house wiring कर सकते हो।
हम इस घर में जैसे भी consiled pipe लगाना था, जहाँ पे बोर्ड लगाना था, हम यहाँ पे सारा चीज़ लगा दिए। चलिए मैं आपको आप सारा चीज़ एक एक चीज़ बारी बारी से बताता हूँ स्टार्टिंग पॉइंट से। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो तीन रूम है और यहाँ पे आपको सारा चीज़ आपको दिख रहा होगा कि सारा पाइप लग चुका है, बोर्ड भी लग चुका है। और यहाँ पे तो ये सब जो मैंने बता ही दिया था कहाँ पे किस तरीक़ा से यहाँ पे रूम है। तो सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे मेन बॉक्स हो, सॉरी मेन बोर्ड होगा। ये जो आप देख रहे हो ये लकड़ी का जो यहाँ पे एक बॉक्स का बोर्ड का बॉक्स लगाया हुआ है वो मेन बोर्ड है और यहाँ से डायरेक्ट किचन के अंदर गया हुआ है, क्योंकि ये जो पिलर है पिलर से ही मेन पाइप आया हुआ है अंदर की तरफ। चलिए मैं आपको किचन के अंदर जाके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पिलर है, पिलर से जो ये पहला पाइप देख रहे हो नीचे से आया हुआ है, ये मेन पाइप नीचे से जो इसमें मेन वायर आया हुआ है, यही दोनों वायर है मेन वायर, इससे मेन वायर आएगा। और इस इस बोर्ड यहाँ पे एक जंक्शन बॉक्स है, जंक्शन बॉक्स से होते हुए सबसे पहले इस मेन बोर्ड के मेन बोर्ड में लगेगा। और ये मेन बोर्ड में सारा कनेक्शन एमसीबी जो भी होगा लगाने के बाद वहाँ से जो जो दो वायर आएगा यहाँ पे आने के बाद यहाँ से स्प्लिट होगा, एक ऊपर की तरफ जाएगा जो कि छत में जाएगा और एक ये किचन में जाएगा। किचन में यहाँ पे एक बोर्ड लगेगा, बोर्ड में जो भी एग्जॉस्ट फैन लगेगा, जो भी लगेगा, जो भी लगाना होगा वो वहाँ पे हम बाद में लगाएंगे। और यहाँ पे इस तरीक़ा से यहाँ पे कनेक्शन किया गया है। और यहाँ से दो वायर जो ऊपर की तरफ जाएगा वो मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि वही मेन है और यहाँ से ही सारा कनेक्शन शुरू होगा। चलिए मैं आपको ऊपर की तरफ देखता हूँ। ये एक जंक्शन बॉक्स था, दूसरा जंक्शन बॉक्स यहाँ पे एक छत पे है। यहाँ पे आप आप पाइप देख रहे हो, यहाँ पे एक जंक्शन बॉक्स है छोटा सा, वहाँ से एक उधर गया है, एक इस साइड आया है फैन बॉक्स में। एक्चुअली ये यहाँ पे जंक्शन बॉक्स है, फैन बॉक्स नहीं है, ये जंक्शन बॉक्स है। जंक्शन बॉक्स नहीं था तो हम फैन बॉक्स लगा दिए और यहीं से स्प्लिट होगा। यहाँ से एक नीचे की तरफ आया है, इस साइड आया है, एक बरामदा की तरफ गया है और यहाँ से ही एक इसके सामने जो जस्ट रूम है उस रूम के अंदर ही गया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से जो आया है ये पाइप इस तरीक़ा से यहाँ पे आया है किचन के लिए, क्योंकि किचन भी इस साइड भी एक बोर्ड लगाना था। यहाँ पे भविष्य में हम कुछ भी लगा सकते हैं, इसीलिए हम यहाँ पे एक बोर्ड दिए हैं। और ये जो आपको पाइप दिख रहा है, ये जो नीचे आया हुआ है, ये इस इसके सामने किचन के सामने वाला जो रूम है, रूम के लिए इस तरीक़ा से पाइप लगाया गया है। यहाँ से पाइप यहाँ पे आया जो एक किचन में गया और एक दूसरी तरफ इस साइड से आया है, वो अभी मैं दिखाता हूँ।
ये जो रूम है, रूम के तीन तरफ पाइप गिराए हैं, देख सकते हो। इसे हम अंदर में ही पाइप गिरा गिरा दिए थे, लेकिन यहाँ पे बीम है तो बीम में हम छेद नहीं कर सकते। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो रूम के सेंटर में फैन बॉक्स है और फैन बॉक्स से ही यहाँ पे दो पाइप, एक पाइप यहाँ पे आया हुआ है और ये दूसरा पाइप जो है वो दूसरे साइड का जो जंक्शन बॉक्स था वहाँ से आया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आएगा जंक्शन बॉक्स, जंक्शन बॉक्स से नीचे यहाँ पे मेन बोर्ड आएगा और मेन बोर्ड में सारा स्विच का कनेक्शन होगा, फिर यहाँ से ही जाएगा पूरे बल्ब और फैन में। तो यहाँ पे हम बीम था और बीम और छज्जी है तो यहाँ पे हम छेद नहीं कर सकते हैं। तो वहाँ पे अंदर में एक जंक्शन बॉक्स दिए, जंक्शन बॉक्स से हम यहाँ पे एक बाहर में एक जंक्शन बॉक्स दिए और, और जंक्शन बॉक्स से बाहर से ही बाहर से ही हम नीचे पाइप लाए और, और नीचे से ले आके अं, अंदर में हम बोर्ड दे दिए। इस तरीक़ा से आप अपना दिमाग लगा के आप house wiring कर सकते हो जहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ का मैं आपको सारा कनेक्शन बता दिया हूँ। दूसरे साइड आप देख सकते हो, ये यहाँ से जो दूसरा पाइप गया है दूसरी दीवार में, यहाँ पे इसके ठीक सामने वाला दीवार में यहाँ से एक पाइप आया हुआ है। यहाँ पे यहाँ पे हम एक जंक्शन बॉक्स लगाए हैं और यहाँ पर एक बल्ब लगेगा, सिंपल बल्ब, और यहाँ पे एक बोर्ड लगेगा छोटा सा। और इस साइड में यहाँ से पाइप मोड़ के यहाँ पे एक एक लाइट बॉक्स, सॉरी एक बोर्ड लगेगा और तीसरे साइड ये एक सिर्फ लाइट लगेगा। यहाँ यहाँ फैन बॉक्स से सिर्फ डायरेक्ट आया हुआ है। इस तरीका से आपको सारा पाइप को एक दूसरे का कनेक्शन कर देना है। ये आप चलिए हम दूसरा रूम आ गए हैं। दूसरा रूम में भी सेम सेम उसी तरीका से कनेक्शन किया गया है। ये है फैन बॉक्स, फैन बॉक्स से तीन तीन साइड पाइप गया हुआ है। चलिए मैं आपको पहले पहला साइड दिखाता हूँ। पहला साइड में यहाँ पर सिर्फ लाइट है। दूसरे साइड में यहाँ पे आप देखो नीचे आया, यहाँ पर एक लाइट लगेगा और यहाँ से एक नीचे आया, यहाँ पे एक छोटा सा बोर्ड लगेगा और इस साइड भी एक बोर्ड लगेगा। इस तरीका से इस तरीका से हम लगा दिए। और उसके दूसरे साइड जो तीसरा साइड है यहाँ पे भी हमको एक बोर्ड लगाना है नीचे, लेकिन हम बीम में छेद नहीं कर सकते हैं तो पाइप नीचे लाएँ और नीचे हम बाहर से लाएंगे। ये जो आप देख रहे हो फैन बॉक्स से सीधे हम बाहर की तरफ पाइप गिराए हैं बरामदा पे और बरामदा से ही वहाँ पे जो जंक्शन बॉक्स है, जंक्शन बॉक्स से छेद करके यहाँ पे एक लाइट बॉक्स लगा दिए और बाहर से ये बोर्ड आया है। देख चलिए मैं आपको बाहर से ला के दिखाता हूँ। यहाँ पे जो दो पाइप आया है, एक इन कमर आया है और एक बोर्ड से जाएगा। तो यहाँ पर भी एक लाइट लगाए हैं इस, इसी जंक्शन बॉक्स से और यहाँ पे बाहर से ही अंदर की तरफ इस बोर्ड में गया हुआ है। तो आपको दिमाग लगाते हुए आपको सिंपल तरीका से, आसान तरीका से कैसे हो सकता है उस तरीका से कर रहे हैं। नहीं तो हम यदि बीम में छेद करने लगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ठीक उसी तरीका से इस रूम के अंदर भी किया गया है। सारा कनेक्शन सेम है क्योंकि रूम का जो शेप है वो सेम ही है, इसी तरीका से उसे किया गया। और ये जो बरामदा है, ये जो बरामदा पर जो फैन फैन बॉक्स है वहाँ से ये एक मेन पाइप आया है, इससे स्प्लिट होकर इधर गया है, दूसरा पाइप इधर गया है, यहाँ पे भी एक लाइट लगेगा। और यहाँ पर जो जंक्शन बॉक्स है, जंक्शन बॉक्स से दो पाइप नीचे आया हुआ है, यहाँ पर बरामदा का मेन बोर्ड लगेगा।
और ये जो बालकोनी में जो भी लाइट है, ये सारा लाइट का जो स्विच है इसी मेन बोर्ड में रहेगा। जो बरामदा में जो मेन बॉक्स लगा हुआ है बोर्ड के लिए, इसी मेन बॉक्स में यहीं से सारा कनेक्शन जाएगा, जो कि ऊपर से ही कनेक्शन, छत में ही कनेक्शन किया हुआ है फैन बॉक्स के साथ। तो आपको हर एक बॉक्स को, हर एक पाइप को एक दूसरे से कनेक्शन कर देना है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपका, आपके घर में जो, जो तीन लाइट लगा रहे हो या फिर चार लाइट लगा रहे हो, फिर फैन लगा रहे हो, तो उसमें कितना वायर लगेगा, तो वो सारा वायर जो है उसमें लग पाएगा या फिर नहीं लग पाएगा। चलिए मैं आपको अभी ये किचन में दिखा रहा हूँ, सॉरी लेटरिन बाथरूम में दिखा रहा हूँ। यहाँ पे एक बोर्ड लगेगा, आठ मॉडलर बॉक्स बोर्ड है यहाँ पे। और यहाँ पे जो इसका इंटर कनेक्शन कहीं से नहीं किया गया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे इंटर कनेक्शन किस तरीके से किया गया है। तो यहाँ पे जो ये बॉक्स लगा हुआ है जंक्शन बॉक्स, इसे हम ओपन करते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अभी हम इंटर कनेक्शन नहीं किए हैं, इसे हम बाद में कर देंगे। यहाँ पे हम आर पार छेद कर दिए हैं दीवार में, और इसके ठीक पीछे साइड जो है वो किचन है। किचन में भी यहाँ पर जस्ट यहाँ पर एक हम कौन सी सॉरी जंक्शन बॉक्स लगाए हैं, तो इसे हम छेद कर देंगे अभी या फिर कभी भी यहाँ पे हम छेद कर देंगे। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इस उस साइड यहाँ पे भी एक जंक्शन बॉक्स है, तो छेद कर देंगे और वहाँ से डायरेक्ट अंदर आ जाएगा। और यहाँ से ही हम इस लेटरिन बाथरूम में आराम से कनेक्शन कर देंगे। इसी तरीक़ा से आपको भी करना है। तो जो भी आपको house wiring करना है तो आपको दिमाग लगा के आसान तरीका से कैसे हो सकता है उसी तरीका से आपको करना है। और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो किस तरीका से house wiring करना है या फिर कोई भी प्रॉब्लम।